तो हे गाइस welcome एक और न्यू वीडियो में। तो I hope सब बढ़िया होंगे और बढ़िया ही रहना। तो आज हम बात करने वाले हैं class 10th हिंदी के पेपर के बारे में। क्या मेरे द्वारा बताए गए क्वेश्चन आए या नहीं आए, आए तो कितने परसेंट आए, कितने नंबर के आए, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। साथ ही हम बात करने वाले हैं कि आज नकल हुई या नहीं हुई, क्या सभी को आसानी से पास कर दिया जाएगा। ठीक है गाइस, तो गाइस यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर ले। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइस वैसे तो मैं आपको पेपर दिखा देता, बट उसमें क्यूआर कोड होता है जिसे नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि यह सीधा फोटो क्लिक होने पर बोर्ड तक चला जाता है। ठीक है, तो किसने फोटो खींची, किस टाइम खींची और कहाँ खींची, लोकेशन सब कुछ आगे चली जाती है। तो वैसे तो मैं दिखा देता, अब तो कुछ होने वाला नहीं था, बट फिर भी नहीं। तो गाइस मैं बात करूं तो मेरे द्वारा बताया गया हर पेपर में 30 से 40% आया है, जो आपको आसानी से पास करवा सकता था। तो जैसा कि मैंने बताया था कि एप्लीकेशन सेम नहीं आएगी पिछले बार वाली, तो ये बदलती रहती है, वैसा ही हुआ। ठीक है, साथ ही निबंध भी चेंज आए। तो मैंने बताया था कि इस प्रकार निबंध लिखा है, आई आपने ऐसा ही लिखा होगा। ठीक है गाइस, तो गाइस मेरे द्वारा बताए गए जीवन परिचय भी हर पेपर में एक या दो तो जरूर आए है, जो मैंने बताए थे, इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, तो मैंने जहां तक पता चला कि वही जीवन परिचय है जो मैंने बताया था। ठीक है, तो गाइस अब बात करें कि नकल हुई या नहीं हुई। तो गाइस जहां तक मैंने पता किया है मेरे पड़ोस के बच्चों से, उन्होंने कहा कि वहां पर हमारी नकल हुई और हम आसानी से पास हो जाएंगे। ठीक है, तो गाइस जैसे कि मैं लेवल पता करूं पेपर का, तो लेवल ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही ईजी भी नहीं है, नॉर्मल सा लेवल है जो आपको आसानी से अच्छे खासे नंबर दिलवा सकता है। ठीक है गाइस, तो गाइस यदि आप भी अन्य पेपर से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कर देना, मैं वीडियो बना दूंगा। ठीक है गाइस, तो गाइस आज की वीडियो करते हैं पे एंड। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो आप like share subscribe कर दे। मिलेंगे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।